पैर के अंगूठे से अंगूठा दबाकर बोलें ये शब्द, स्त्री बेचैन हो जाएगी संबंध बनाने के लिए। Chanakyaniti chankya द्वारा रचित नीति ग्रंथ है, जिसमें जीवन को सुखमय और सफल बनाने के लिए उपयोगी सुझाव दिए गए हैं। इस ग्रंथ का मुख्य विषय है मानव समाज को उसके जीवन के हर एक पहलू की व्यवहारिक शिक्षा देना। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे youtube channel में। आइए जानते हैं chankya की कुछ ऐसी ही नीतियाँ जो जीवन में किसी न किसी मोड़ पर काम आ सकती हैं। दोस्तों, क्या आप भी किसी से बेइंतहा मोहब्बत करते हैं और उसे पाना चाहते हैं, या आप किसी स्त्री या पुरुष को अपना दीवाना बनाना चाहती हैं? दोस्तों, चाहे वह स्त्री हो या पुरुष हो, कोई भी इस उपाय को करके अपने प्यार को पा सकता है। जो व्यक्ति प्यार के लिए तड़प रहा है वह अब नहीं तड़पेगा, प्यार उसके लिए तड़पेगा। चाहे वह स्त्री हो या पुरुष हो, उसका प्यार उसकी बाहों में तुरंत आएगा। ये बहुत ही आसान उपाय है, लेकिन इसमें आदर्श से शक्तियां हैं। जैसे ही आप इसे करेंगे, आपके प्यार के दिल में आपके प्रति वो मोहब्बत जागृत होगी कि वो आपके बगैर नहीं रह सकता, हर समय आपके ख्यालों में ही डूबा रहेगा। तो मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों, आपने ये उपाय कैसे करना है और कब करना है, ये जानने के लिए वीडियो में अंत तक बने रहें। वीडियो को एक प्यारा सा लाइक कर दें और अगर आप हमारे youtube channel पर नए हैं तो चैनल को भी subscribe करके बेल आइकन दबा लें, ताकि ऐसा ही ज्ञान आपको हमारे चैनल के माध्यम से सबसे पहले प्राप्त हो सके। दोस्तों, अगर आप भगवान श्री krishna खाटू श्याम मुरली वाले से सच्ची मोहब्बत करते हैं तो कमेंट बॉक्स में राधे राधे जय श्री krishna अवश्य ही लिख दें, ताकि भगवान श्री krishna आपकी हर मनोकामना पूरी करें। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, आप ये उपाय किसी गलत मकसद के लिए ना करें, आप अपने सच्चे प्यार के लिए ही इसे करें, क्योंकि अगर आप इसे गलत मकसद के लिए करते हैं, अनचाहे में किसी को अपने प्यार में दीवाना करते हैं, वह व्यक्ति आपसे प्यार करता तक भी नहीं, तो उसकी आत्माओं को ठेस पहुंचेगी। और जब आत्मा दुखी हो जाती है तो दोस्तों भगवान भी रूठ जाता है, क्योंकि आत्मा ही तो वो है जो भगवान का अंश होती है, भगवान की प्रियतम होती है। और आत्मा खुशी होती है तो भगवान हर वक्त खुशी रहता है, और जब आत्मा दुखी हो जाती है तो ऊपर वाला भी रूठ जाता है। वो खुदा, वो गॉड हमसे रूठ जाता है और हमारे सारे कार्यों में बाधाएं आने लगती हैं।
इसलिए हमें ये उपाय किसी गलत मकसद के लिए नहीं करना है, किसी की आत्मा को नहीं दुखाना है, नहीं ठेस पहुंचानी है, जिससे कि भगवान हमसे रूठ जाए, खुदा हमसे रूठ जाए। हमें ये उपाय अपने सच्चे प्यार के लिए ही करना है। बढ़ते हैं वीडियो की ओर, बताते हैं कि आपने ये उपाय करना कैसे है। दोस्तों, आप इसे वैसे तो किसी दिन ही कर सकते हैं, लेकिन आप इसे मंगलवार के दिन करेंगे तो आपको अति शीघ्र ही फल मिलेगा। और ये उपाय आपको दिन में ही करना है, रात में नहीं करना है। आप अपने घर के मुख्य द्वार पर जो मेन गेट होता है उस पर बैठ जाएं। अगर आपके पैर में जूते या चप्पल हैं तो उन्हें निकाल करके पैर अच्छे से धो करके आप अपने मुख्य द्वार पर बैठ जाएं और अपने दाएं पैर, पैर के ऊपर बाएं पैर रख लें और बाएं पैर के अंगूठे से दाएं पैर का अंगूठा दबाएं और अपने प्यार का मन ही मन ध्यान करें और एक बार उसका नाम भी बोल दें। उसके बाद दोस्तों आप अंगूठा अपने दबाए रखें और यह एक शब्द बोलें। शब्द है ओम चामुंडाए कुर्यम दंडे आमुखी हृदम बसम स्वाहा। दोस्तों ये शब्द आपको सात बार बोलना है। शब्द एक बार फिर सुन लें। ओम चामुंडाए कुर्यम दंडे आमुखी हृदम बसम स्वाहा। दोस्तों ये शब्द जैसे ही आप सात बार बोल लें, ध्यान दें जो मैंने आमुखी शब्द बोला है उसके स्थान पर आप अपने प्यार का नाम बोलें। दोस्तों आपको ये मंत्र सात बार बोल करके और अपने पैरों पर फूंक मार देनी है और वहाँ से उठ जाना है। जैसे ही आप अपने घर के अंदर प्रवेश करें वैसे ही तुरंत ही जल से अपने ऊपर थोड़ा सा छींटा लगा लें। दोस्तों प्यार आपके लिए तड़पेगा, आप प्यार के लिए नहीं। वह दिन रात आपके ख्यालों में डूबा रहेगा और आपसे मिलने की कोशिश करेगा। वह जहाँ भी होगा तुरंत बात करेगा। मेरे प्यारे प्यारे भक्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, राधे राधे।